हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। एक बार फिर से स्वागत है आपका आपकी अपनी दोस्त डॉली के ब्लॉग्स में। ये है सैटरडे इवनिंग का टाइम आफ्टर ऑफिस। आज क्योंकि आपको पता है कि सैटरडे बहुत बारिश हुई थी। इस सैटरडे नहीं, ये लास्ट टू लास्ट सैटरडे का ब्लॉग है और ये डालने में थोड़ा लेट हो गया। तो सैटरडे मैंने वर्क फ्रॉम होम किया था, ऑफिस नहीं गए थे बारिश की वजह से। तो आफ्टर वर्क कंप्लीट करने के बाद फिर मैंने आपको इस ब्लॉग की शुरुआत की क्योंकि ऑफिस का काम था। एंड उसके बाद जो अभी आपने बाहर का नज़ारा देखा था वो मैंने जस्ट क्लिक किया क्योंकि थोड़ी देर बारिश बंद हो गई थी तो मैं बाहर का मौसम चेक कर रही थी कैसा है, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ। और उसके बाद फिर शाम की मैं दिया बाती करने के लिए आ गई, वो भी ज़रूरी है। आ, इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहूँगी कल जब हम फ्राइडे को वापस आ रहे थे अपने ऑफिस से गुड़गांव टू फरीदाबाद, जो बारिश का हाल था और जो बारिश के बाद पानी भरा है ना रास्तों में, ये आप देख सकते हैं। You know हमारे मतलब बोनट तक पानी आ रहा था और मैं अंदर जब गाड़ी में बैठी हुई थी, अब जैसे कोई गाड़ी आ रही है जा रही है या हमारी गाड़ी चल भी रही है ना, तो जो पानी हिल रहा है उसकी आवाज़ अंदर तक आ रही है। ऐसा लग रहा है मतलब मैं मैं बोट में बैठी हूँ अंदर और पानी की लहरों की आवाज़ मुझे अंदर सुनाई दे रही है, मैं बहुत अंदर हूँ। सो लेकिन हाँ, ट्रैफिक बहुत था, हमारी गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी। ये हर जगह का यही, पूरे गुड़गांव का यही हाल है बिकॉज़ वहाँ पानी निकलने के लिए सीवरेज वगैरह की बहुत प्रॉब्लम है। ये पहाड़ी रोड पे आने के बाद भी इसका यही हाल है। और दोस्तों ये है संडे मॉर्निंग का दिन। आ, मैंने उसके बाद कुछ शूट नहीं किया था बिकॉज़ हम मुझे घर पहुंचने में ही तीन से साढ़े तीन घंटे हो गए थे। फिर उसके बाद आके वही मैंने थक वक के थोड़ा बहुत काम करके अपना डिनर विनर करके हम लोग सो गए थे। और नेक्स्ट नेक्स्ट डे संडे था और इस दिन मेरा birthday था। और अभी हमारी कोई प्लानिंग नहीं है कि अभी हमें क्या करना है birthday वाले दिन। मैंने बस दिन की शुरुआत कर दी है अपना ब्रंच बनाने से। लाइक हम थोड़ा सा लेट उठे थे, सात साढ़े सात हो गए थे। तो फिर उसके बाद मैंने कहा चलो अपना नाश्ता वगैरह रेडी कर लेते हैं, ब्रंच ही रेडी कर लेते हैं बिकॉज़ संडे वाला दिन है तो सब हम दोनों हैं अभी हस्बैंड वाइफ घर पे, तो आराम से ही खाते पीते हैं। और दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको सॉरी बोलना चाहूँगी बिकॉज़ इस इस वाले ब्लॉग को डालने में थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा टाइम लग गया बिकॉज़ ऑफ आप जानते हैं एक Working Women के लिए सब कुछ एक साथ मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, ऑफिस भी, घर भी, चैनल भी। बट हाँ, मैं पूरा ट्राई कर रही हूँ, पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं सब कुछ एक साथ मैनेज कर पाऊँ और इसके लिए मुझे बस आपके सपोर्ट की, आपके प्यार की ज़रूरत है। मैं आ, उस दिन बना रही थी संडे को खाने में बना रही थी मैं अरबी की सब्ज़ी और ये अरबी यहाँ की नहीं है। जैसे मैंने बताया था, मेरे लास्ट ब्लॉग में आपको दिखाया था कि हम लोग मुक्तेश्वर घूमने के लिए गए थे तो मैं वहाँ से कुछ पहाड़ी सब्जियाँ लेके आई थी। तो ये पहाड़ी वाली अरबी है। तो देखिए मैंने आटा वाटा लगा के रोटी वगैरह बना ली थी और ये कुकर में वो अरबी बॉईल हो रही है because वो थोड़ी सी सख्त होती है, हार्ड होती है, उसे थोड़ा सा बॉईल करना पड़ता है। तो I thought कि मैं बाकी सारे काम कर लेती हूँ, इतने ये बॉईल हो जाएगी। मेरे हस्बैंड अभी रेस्ट कर रहे थे तो इतने बॉईल हो जाएगी तो मैं आ, बाकी काम करके फ्री हो जाऊँगी। उसके बाद में फटाफट से बस सब्ज़ी फ्राई करना रह जाएगा तो मैं इसे फ्राई कर दूँगी। तो मैंने रोटी वोटी बना के उसके बाद मैं सफ़ाई करने में लग गई। तो उस दिन ये भी है कि संडे भी है, मेरे पास वीक में एक ही दिन होता है, उसी दिन मुझे सब कुछ करना होता है। लाइक वीकली पूरे कपड़े धोने होते हैं, वीकली किचन क्लीनिंग और होम की जो डस्टिंग होती है वो पूरी करनी होती है। झाड़ू पोछा के लिए मैंने हेल्पर एक रखी हुई है, वो आती है सुबह और आकर फिर क्लीनिंग वगैरह करके चली जाती है, जस्ट झाड़ू पोछा। लेकिन ऊपर की डस्टिंग तो सारी खुद को ही करनी पड़ती है। तो इस दिन birthday था, बट उसका कहते हैं ना birthday भी है, लेकिन करने वाले भी हम ही हैं, तो हम ऐसा नहीं कर सकते कि मेरा birthday तो मैं काम नहीं करूँगी, वो भी करना पड़ता है। और उस दिन तो बल्कि संडे को पड़ा तो और ज़्यादा काम था। वीकडे में होता तो ये रहता कि चलो कुछ नहीं करना है, थोड़ा सा आराम करते हैं, थोड़ा सा पार्टी वगैरह कर लेते हैं या घूम आते हैं। घूम के तो हम शायद आज भी आए, मतलब just for the dinner purpose हम लोग बाहर जाएं, बट अभी पता नहीं है कुछ भी जाएंगे नहीं जाएंगे, क्योंकि पिछले दो दिनों से, दो भी नहीं दो तीन दिनों से बारिश का माहौल बना हुआ है और बारिश हो भी रही है अच्छी खासी, लाइक थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे। आज संडे से, आज संडे सुबह से थोड़ा मौसम साफ़ है, हल्की हल्की सी धूप भी निकली हुई है, बट वही है ना कि कीचड़ हर जगह है, पानी हर जगह है, तो बाहर निकलने का भी मन नहीं करता है। मुझे घर के लिए कुछ ग्रॉसरी भी लानी थी, वो लेने भी शायद ही हम जाएं, क्योंकि कुछ भरोसा नहीं है कि कब बारिश फिर से शुरू हो जाए, क्योंकि ऐसा ही हो रहा है पिछले दो तीन दिनों से कि हल्की हल्की सी बौछारें टाइप वो बारिश बनी हुई है, फिर थोड़ी देर बंद हो जाती है, फिर हो जाती है, फिर बीच में तेज़ हो जाती है, तो कुछ नहीं कह सकते। तो ये मेरी अभी अरबी उबल ही रही है, तो मैंने ज़्यादातर किचन की सफाई कर ली है। इसके बाद मैं घर के बाकी एरियाज़ के लाइक रूम के और जो मेरा हॉल वगैरह है उसकी भी डस्टिंग कर लूँगी। इसके बाद दोस्तों मैं फिर चली गई थी अपने छत पर, because दो तीन दिन से बारिश हो रही थी ना, तो हम लोग गए ही नहीं थे ऊपर अपने पौधों का हालचाल देखने के लिए। सो हम चले गए थे। वैसे तो जहाँ तक है बारिश में सारे पौधों में पानी चला गया होगा, बट हमने वो ग्रीन कलर का नेट टाइप का एक कपड़ा लगाया हुआ है, तो उसकी वजह से कई जगह पर क्या होता है पानी ना रुक जाता है, क्योंकि बारिश इतनी तेज़ तो है नहीं, धीमी धीमी है, तो देखना है कि, कि कोई पौधा ऐसा तो नहीं रह गया जिसमें पानी ना लगा हो।
हेलो दोस्तों, देखिए मैं आ गई हूँ छत पे अपनी बगिया देखने के लिए। और वैसे हम देखने आए थे कोई पौधा रह तो नहीं गया है, सूखा हुआ जिसमें पानी देने की ज़रूरत हो। वैसे ज़रूरत है नहीं, बारिश हो रही है रेगुलर। सो जैसे इनका हाल देखने आए थे तो मैंने कहा आपको भी शो करूँ क्या हाल है मेरी बगिया का। ये देखिए यहाँ पे छोटी छोटी सी शिमला मिर्च आ रही हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। यहाँ पे फूल हैं। थोड़ा सा डेली रूटीन और बिजीनेस की वजह से थोड़ी सी डिस्केयर हो जाती है कि हम लोग केयर नहीं कर पाते हैं, बट हाँ पूरी कोशिश करते हैं इनकी केयर करने की। ये देखिए यहाँ पे इसकी <laughs> दो भिंडियाँ आ रही हैं, काफ़ी बड़ी हो गई हैं ये। ये भिंडी का पौधा है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा, करी पत्ता। पौधे अच्छे हो रहे हैं, मतलब बिल्कुल ग्रीन ग्रीन, कुछ ज़्यादा इतना सूखा हुआ नहीं है। यहाँ पे भी ये करी पत्ता है। ये दो हमने एक दो बेल लगाई हुई है। यहाँ पे बैंगन के भी पौधे हैं एक दो, बट अभी कुछ निकला नहीं है। ये मिर्च का पौधा है, देखिए छोटी छोटी सी मिर्च आ रही है। और आपको दिखाती हूँ, फूल तो भर के आ रहे हैं, छोटे छोटे से फूल, गुलाब के फूल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। ये देखिए पौधे एकदम खिल गए हैं बारिश में ना। ये देखिए यहाँ पे छोटे छोटे से कितने सारे फूल निकल रहे हैं। अच्छा लगता है ये वाला कॉर्नर ना, फूल फूल से भरा हुआ। ये वाइट गुलाब के पौधे हैं। एलोवेरा एज यूजुअल। ये देखिए पिंक एंड पर्पल कलर के फ्लावर्स। और ये है अमरूद का पेड़, और इसमें एक अमरूद निकलने लगा है, शायद बारिश के पानी की वजह से थोड़ा खिल भी गया, थोड़ा सा सूख भी गया है, तो शायद पानी नहीं डला था इसलिए सूख गया है। हम एक दो दिन में नहीं आ पा रहे थे, बट काफ़ी खिल गया है, तो एक छोटा सा अमरूद इसमें निकलने लगा है। ये है तुलसी जी, एक हमने नीचे भी रखी हुई है और एक ऊपर भी रखी हुई है। वो देखो एलोवेरा कितना घना हो रहा है, इतना तो हम काट भी नहीं पाते। ये देखिए ये भी हरी मिर्च का पौधा है और ये धीरे धीरे रेड हो गई हैं। ये देखिए ये कचरिया का है, इसमें कचरिया हो रही हैं, दो तीन है अभी। इन्हें मैं तोड़ के ले जाऊंगी हरी मिर्च और कचरिया को। कचरिया की चटनी मुझे बहुत पसंद है तो मैं वो खाती हूँ, मेरे हस्बैंड नहीं खाते, वो अपने लिए बनाती हूँ।
ये देखिए, ये भी हरी मिर्च के पौधे हैं, इसमें तो ढूंढना पड़ता है, क्योंकि ये भी हरे हरे और मिर्च भी हरी हरी तो मिलते ही नहीं है। देखिए, ये बेल थोड़ी सी सूख गई है, लेकिन फिर भी बराबर से अपना फ्लावर्स के अकॉर्डिंग आ रही है। ये देखिए, ये कचरिया इसमें से आ गई है। आपको दूर से एक छोटा सा लुक और दिखा देती हूँ, ये जो बाकी का हमारा है इस साइड। पूरे पौधे वौधे लगे हुए हैं, इधर एलोवेरा लगा हुआ है, इधर भी बैंगन वगैरह लगा हुआ है। जब निकलेगा तब मैं आपको दिखाऊंगी। उस साइड भी हैं काफ़ी पौधे। अभी मुझे नीचे जाना है थोड़ा सा जल्दी, इस वजह से मैं आपको दिखा रही हूँ दूर से।
सो, घर की सारी सफाई वगैरह का काम ख़त्म करने के बाद और ऊपर मैं अपनी सारी बगिया वगैरह देखने के बाद नीचे आ गई हूँ वापस। आ, जो मेरी सब्ज़ी थी वो बॉईल हो चुकी थी कुकर से, वो मैंने निकाल के रख दी थी और फिर उसके बाद मैंने छौंक की तैयारी की। अब मैं यहाँ पे छौंक लगाने आ गई हूँ। ये आप देख रहे होंगे मैं इसमें ऊपर से हरी मिर्च तोड़ के लाई थी ना कुछ, तो मैं वो हरी मिर्च कूट रही हूँ विद लहसुन, तो जिसमें मैं इस सब्ज़ी को फ्राई करूँगी। और लिटरली कूटने पे इतनी अच्छी खुशबू आ रही थी ना, सब्ज़ी भी बहुत अच्छी बनी थी, क्योंकि ये होता है ना फ्रेश फ्रेश हरी मिर्च है और ये जो लहसुन है ये भी पहाड़ वाला है, तो इसके साथ जो सब्ज़ी बनती है, क्योंकि अरबी में प्याज टमाटर ऐसा तो डलता नहीं है, बट हाँ ये राई के साथ और हरी मिर्च लहसुन वगैरह के साथ बनाया जाए तो बहुत अच्छी लगती है। और मैंने इससे, इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाला है, उसके बाद मैंने जीरा और राई डाला है। उसे फ्राई करने के बाद हल्का सा मैं इसमें अपना मसाला डाल दूंगी, हरी मिर्च और लहसुन का, ये मैंने डाल दिया है। बस इसे हल्का सा सौते करूंगी और जैसे ही इसमें से खुशबू आने लगेगी या फिर इसका कलर हल्का सा चेंज होने लगेगा, मैं फिर इसमें सब्जी डाल दूंगी। उस सब्जी को डालने के बाद उसे हल्का सा फ्राई वगैरह करने के बाद मैं उसमें बेसिक मसाले डालूंगी। ये मैंने सब्जी डाल दी है। बेसिक मसाले जैसे नमक, मिर्च, धनिया, हल्दी, या फिर आपको कभी कोई किसी किसी को लाइक जीरा मसाला डालना या गरम मसाला डालना है तो वो डाल सकता है। हम इसे नॉर्मली खाते हैं, इसे ज़्यादा मसालों के साथ नहीं खाते हैं। ये ऐसे भी बहुत अच्छी लगती है। तो दोस्तों इस ब्लॉग का मैं यहाँ पे एंड करती हूँ और आपसे मिलूंगी नेक्स्ट नेक्स्ट ब्लॉग में। और इस आफ्टरनून के बाद मैंने क्या किया है इसका मैं ब्लॉग ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, उसे ज़रूर देखिएगा और बताइएगा आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके। और अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe. Thank you so much. Bye bye, take care. अपना ध्यान रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। Good night.